कि हलो फ्रेंड मैं दोग्डर इनिस आज आप लोगों को जीन लोगों को निंद की समस्या है नहीं आती है और वो अंग्रेजी दवाई नहीं खाना चाहते हैं तो इसके लिए आप होमियोपैथिक मेडिसीन नहीं जाएंघ है बेटर मेडिसीन हैं होमियोपैथिक मायथ दिन के लिए चेलिए बहुत है और और पहुत जयाधा दिमाग चलता है है ut amb rains घया हो चलता है ऊचिक एक बहुत ज्यादा मतलब कि तो आती है तो आफ पैंसी यूज करें कि बहुत ज़्यादा टेंसा के वाद़ वर बांतीर तो आप कीकि बात को सोचते हैं निद्र नहीं आने के कारण सर में दर्ध रहता है तो अब पेसी रा मेडिसिन लें और जिन लों को अस्थमा का निस्का प्रोलम है सांस लेने में बहुत ज्यादे दिकत होती है उसके लिए ये परिशिफय gonna ये बहुत ही बेटर करती है और सारी केस में काम करती है लेकिन नेन्द्र के इस में होमयोपैथिक में पाइशी फ्लोरा मेडेशीन है जा वहमी लेना की अब जाना आफ़ evident को entitled पाने में 15 सूबा 15 साम जिन लोगों को थोड़ी समस्य जादा है वो 15 सूबा 15 बंदों पर 15 साम भी ले सकते हैं लेकिन एक चीज और कारण की निंद क्यों नहीं आ रही है हो सकता है अगर आप को निंद नहीं आ रहे हैं तो उस चलते बीपी भी भढ़ जाता है एक उसकेस में है यह पैसीज फ्लॉरा मेडिसीन बहुत ही प्टर काम करती है लेकिन जिन लोगों को निंद ना आने की समस्य कि वह कि इस मेडि सीन पर विचार कर सकते हैं कि मेडिसीन लेób और हम बतायेंगे कि मेडिसीन लेने के पहले हैं एक पर बीपी का टेस्ट जरूर कर Walking और तब जाकर कि कुछ प्रोब्लम नहीं है बस निंद सोचने कारण कुछ ऐसे इंटेंशन से निंद नहीं आ रहे हैं तो पेसी फ्लोरा मेडिसीन लें इसके बाद भी आपको कुछ दिक्कत है तो आपने दिख के फिजीशन के पास जाकर के समझ लें तब जाकर के पेसी फ्ल लगता है तो लाइब सेस्क्राइब सेर करना ना भूलेगा नेक्स्ट वीडियो में भी एक्जेक्ट मेडिसीन का क्या रोल है वह आप लोगों को हम बतलाएंगे